मिनी लंदन मैक लुस्की गंज प्रकृती की गोद में बसा ड्रीम डेस्टिनेशन आपका कर रहा है इंतजार आईए अपने यादकार लम्हों को बिताईए ड्रीम डेस्टिनेशन में राजधानी राची से महज 50 किलोमीटर दूर आपका अपना ड्रीम डेस्टिनेशन प्रधानमंतीर नरेन मोदी ने परिवारवात को लेकर कौंग्रेस पर हमला किया है सर्ज़द में नरेन मोदी ने राहूल गांधी के बार बार रिलाउंज करने को लेकर ज़म कर आलोश्या करते हुए कहा है कि दस सालों में विपक्ष के दाइतों को निभाने में राहूल गांधी असफल हो गए। लेकिन दस साल में उस दाइतों को निभाने में भी वे पुरी तरा विफल गए। और जब खुद विफल हो गए तो विपक्ष में और भी होना हर लोग है। उनको भी उभरने नहीं दिया क्योंकि फिर मामला और गड़बड़ हो जाएं। इसलिए हर बार यह करते रहें कि और पी विपक्ष जब पेजस की लोग हैं। को दबा दिया जाएं। हाउस में कई यंग हमारे मान्य सामसद गण हैं। उत्सा भी उमंग भी हैं। लेकिन अगर वो बोलें उनकी छबी उभर जाएं। तो शायद किसी की छबी बहुत दब जाएं। उस चिंता में इस यंग जन्रेशन को मोका न मिले। हाउस को ही चलने नहीं दिये गए। अन्य एक प्रकार से इतना बड़ा नुक्सान कर दिया है खुद का भी विपक्ष का भी संसद का भी और देश का भी और इसलिए और मैं हमेशा चाहता है कि देश को एक स्वस्त अच्छे विपक्ष की बहुत जरुब है। देश ने जितना परिवारबाद का खामियाजा उठाया है और उसका खामियाजा खुद कॉंग्रेस ने भी उठाया है। अब अधिर बाबु की हाला तो हम देख रहे हैं। वन्ना ये समय था संसद में रहने का। लेकिन परिवारबाद की सेवा तो कड़ी पड़ती है। आदेने अधिक जी अधालत देखिए हमारे खरगे जी इस सदन से उस सदन सिफ्ट हो गए। और गुलाब नभी जी तो पार्टी से ही सिफ्ट कर गए। ये सब परिवारबाद के भेंट चड़ गए। एक ही प्रोडक्त बार बार लॉंच करने की चक्कर में कॉंग्रेस की दुकान ताला लगने की नौबत आ गए। और ये दुकान हम नहीं कह रहे हैं आप लोग कहते हैं दुकान फोली है। सब जगाब फोलते हैं दुकान को ताला लगने की बात आए। यहां हमारे दादा आपनी आदत छोड़नी पाते हैं वहां से बैठ बैठ कॉमेंट कर रहे हैं परिवारबाद की। मैं जरा समझा देता हूँ आपको ना जग महोद है मैं जरा समय ले रहा हूँ आज़े। हम किस परिवारबाद की चर्चा करते हैं अगर किसी परिवार में अपने बलगूते पर जन समर्थन से एक से अधिक अनेक लोग अगर राजनीतिक छेत्र में भी प्रगदि करते हैं उसको हमने कभी परिवारबाद नहीं कहा है। हम परिवारबाद की चर्चा वो करते हैं जो पार्टी परिवार चलाता है जो पार्टी परिवार के लोगों को प्रात्विक्ता देती हैं जो पार्टी के सारे नेने परिवार के लोगी करते हैं वो परिवार बाद है ना राजनाजी की कोई पुल्टिकल पार्टी है ना अमिशाह की कोई पुल्टिकल पार्टी है और इसलिए जहां एक परिवार तो पार्टियां लिखी जाती है वो लोग तंत्र में उचित नहीं ह लोग तंत्र में पार्टी अने एक परिवार के दस लोग राजनीती बाए कुछ बुरा नहीं है हम तो चाहते हैं नवजवान लोग आए हम भी चाहते हैं इसकी चर्चा खरिये हमारे साथ आपके साथ मेरा विश्य नहीं है देश के लोग तंत्र के लिए परिवार वादी राजनीती परिवारिक पार्टियों की राजनीती यह हम सब की चिंता का विश्य होना चाहिए और इसलिए मैं किसी परिवार के दो लोग अगर प्रगदी करते हैं उसको तो मैं स्वागत करूंगा दस लोग प्रगदी करें मैं स्वागत करूंगा देश में जितनी नई पीडि अच्छे लोग आए स्वागत होंगे सवावल यह है कि परिवार ही पार्टिया चलाती है पक्ता है यह द्देख नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह नहीं होगा तो उसका बेटा होगा यह लोगतंतर का खत्रा है और इसलिए अच्छा हुआ दादा honš यह विशे कभी बोलता नहीं था आज बोल दिया मेरे अधनिय अध्यक जी एक ही प्रोड़क को बार-बार लॉंच करने का भरपूर प्रयास हो रहा है अधनिय अध्यक जी कॉंग्रेस एक फरिवार में उलज गई है देश के करोड़ों फरिवार के आकांग्शाए और उपलब्दिया वो देख पाही नहीं रहे है